मैं कभी-कभी सोचता हूँ कि इंडिया के लोगों को इतना क्रिकेट पसंद क्यों है? तो इसका जवाब साफ है क्योंकि इससे अपनी फीलिंग्स अटाया चाहिए जैसे वर्ल्ड कप ऑफ 1983 और जब धोनी ने वर्ल्ड कप जिताया तो इससे ये साफ पता चलता है कि किसी स्पोर्ट को फेमस होने के लिए किसी कंट्री में उसकी डिटर्माइड प्लेयर्स होने चाहिए जैसे इंडिया में क्रिकेट के है और उसी तरह उसके फैंस भी है तो आज कल इंडिया के लिए को फुटबॉल भी पसंद आ रहा है और वन आफ दा में रीजन इस सुनील छेतरी तो इसे मध्य नजर रखते हुए ये कोट यानि एनिमे लोग ये फैसला सुनाती है कि आज हाईक्यू का रिव्यू टीम एनिमे लोग देगी और सारे जनता से अपील है कि तीनों को इंस्टाग्राम पे फॉलो करें और एनिमे लोग को भी सारे लिंक्स दिस्क्रिप्शन में पड़े हुए हैं और जिस चैनल में आप ये सुन रहे हैं यानि एनिमे लोग उसे भी सब्सक्राइब करें तो हलो गाइस तो आज का रिव्यू मैं दूँगा तो हाईक्यू एक स्पोर्ट्स एनिमे है जो की वालीबॉल पे बेस्ट है मुझे पता है कि जादा तर लोग को वालीबॉल के बारे में पता होगा बट रूल्स या कैसे खेलते हैं वही पता होगा इसी चलते बहुत लोगों ने ये एनिमे नहीं देखा होगा तो यार यही रीजन था कि मैंने ये एनिमे कुछ टाइम के लिए नहीं देखा था बट फिर मेरे दोस ने रेकमेंड किया फिर मैंने देखा और सच में आज ये एनिमे देखने के बाद मैं किसी भी वॉलीबॉल टीम का कोच भी बन सकता हूँ मुझे सिर्फ ये एनिम में देख के इतना नौलेज हुआ है तो हाईक्यू एक शोनेन एनिम है जिसका मेन करेक्टर का नाम है शोया हिनाता जिसकी हाईट छोटी होती है और वॉलीबॉल खेलने के लिए हाईट बहुत सरूरी होती है बट उसकी हाईट उतनी नहीं होती लेकिन फिर भी वो बहुत उचा कूच सकता है और उसके रिफ्लेक्स भी बहुत तेज है बचपन में जब वो छोटा था तो उसे भी वालीबॉल में कोई इंट्रेस नहीं था फिर एक दिन उसने एक शॉप में एक लड़के को नैशनल लेवल के वालीबॉल खेलते हुए देखा जिसकी हाइड भी छोटी थी पर उसका निकनेम था लिटर जाइन जिससे उसे वालीबॉल खेलने की प्रेड़ना मिली जूनियर स्कूल तक उसके पास कोई टीम नहीं थी और ना ही उसके स्कूल की थी बट फिर उसने अपने कुछ दोस्तों को बोल कर एक टीम बनाई बट वो लोग अच्छे प्लियर्स नहीं थे वो लोग बस हिनाता के कहने पर ही खेल रहे थे हिनाता की टीम एक टुनामेंट खेलने गए थी जिसमें वो पहला राउंड में ही हार जाते हैं बट उस मैक्स से कागयामा उसका दुश्मन बन जाता है अब आप ये पूछ रहे होंगे कि ये कागयामा कौन है तो मैं आपको बता दूँ वो मेन कैरक्टर ही है बट सेकंड मेन कैरक्टर और हाइक्यू की स्टोरी इन ही दो लोगों पर बेस्ट है बट हिनाता के ऊपर थोड़ी ज्यादा फोकस की गई है तब वो दोनों एक ही स्कूल में कोइंसीडेंस चले जाते हैं जिसका नाम कारासोनो हाइस्कूल था और वो पहले बहुत स्ट्रॉंग टीन थी और वो एक बार फाइनल्स में भी गई थी उनका पहले निकनेम क्रोस था बट अब फॉलें क्रोस से फ्लाइटलिस क्रोस हो गया है फिर आगे की स्टोरी यही है कि वो दोनों कैसे मिले और फ्रेंड्शिप कैसे हुई उनका एक स्पेशल अटाग भी है वो भी आगे एनिमे में दिखेगा और उनके प्रैक्टिस मैच और टूनामेंट्स में भी दिखेगा बट मैं आपको यह बता दू और आप भी यह नोटिस करेंगे कि जब आप इसे देखोगे तब अगर हिनाता की टीम जीतेगी तो आपको लगा की आप जीत रहे हो और जब हारेगी तो लगा की आप हार रहे हो और आपको बहुत गुस सा फैक्ट बताने वाला हूं जो सुनके आप इग्णम से हैरान हो जाओगे पूरी जपैन में बहुत सालों से वालीबॉल खेनने वाले स्टुडेंट्स कम हो रहे थे और 2012 में 5% और कम हो गई थी जो लोग वालीबॉल खेलते थे लेकिन 2013 में एक ऐसा चीज हुई कि 2013 में इतन का रिजन था कि फरवरी 2012 में हाइक्यू के राइटर ने हाइक्यू मांगा पब्लिश की शोनें जंप ने अपने वीकली एडिशन में और 2015 के 6 अपरिल को प्रोडक्शन आईजी ने इसकी एनिमे एर करना स्टार्ट किया तब से आज तक फॉलीबॉल जपैन में बहुत ज्य अगर आप इस एनिमे को देख लो तो मेरे ख्याल से तो वॉलीबॉल आपका फेवरेट स्पोर्ट भी बन जाएगा वैसे तो मेरा बन गया है अब इस एनिमे के रेटिंग्स पे आ जाते हैं तो माई एनिमे लिस्ट पे इसको मिली है 8.57 स्टार्स इस एनिमे के एनिमेशन भी बहुत अच्छी है जिस स्टूडियो ने इसे बनाया है उसका नाम है प्रोडक्शन आईजी इस एनिमे के राइटर या मांगा राइटर का नाम हुरुईची फूरुदाते हैं यह एनिमे मेरे तरफ से तो मस्ट वाच्च है और आप इसे अपनी फैमिली के साथ भी दे कर दीजेगा और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक भी कर दीजेगा बाइबाइब